C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय नौ, बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ। पृष्ठ संख्या एक सौ अट्ठावन, नौ दशमलव एक दो, सर्वसमिकाओं का उपयोग। अब हम समझेंगे कि सर्वसमिकाओं का उपयोग द्विपद व्यंजकों के गुणन और संख्याओं के गुणन के लिए भी साधारण वैकल्पिक विधि प्रदान करता है। उदाहरण 11 सर्वसमिका एक का उपयोग करते हुए एक कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई का वर्ग, दो, एक सौ तीन का वर्ग ज्ञात कीजिए। हल एक कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई का वर्ग बराबर है कोष्ठक में दो एक्स का वर्ग जमा दो कोष्ठक में दो एक्स कोष्ठक में तीन वाई जमा कोष्ठक में तीन वाई का वर्ग सर्वसमिका एक के उपयोग से बराबर है चार एक्स वर्ग जमा बारह एक्स वाई जमा नौ वाई वर्ग। हम कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई का वर्ग का मान सीधे ज्ञात कर सकते हैं। कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई का वर्ग बराबर है कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई बराबर है कोष्ठक में दो एक्स कोष्ठक में दो एक्स जमा कोष्ठक में दो एक्स कोष्ठक में तीन वाई जमा कोष्ठक में तीन वाई कोष्ठक में दो एक्स जमा कोष्ठक में तीन वाई कोष्ठक में तीन वाई। पृष्ठ संख्या एक सौ उनसठ बराबर है चार एक्स वर्ग जमा छह एक्स वाई जमा छह वाई एक्स जमा नौ वाई वर्ग, क्योंकि एक्स वाई बराबर है वाई एक्स बराबर है चार एक्स वर्ग जमा बारह एक्स वाई जमा नौ वाई वर्ग, क्योंकि एक्स वाई बराबर है वाई एक्स। सर्वसमिका एक के उपयोग से हमें कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई का वर्ग करने की वैकल्पिक विधि प्राप्त करते हैं। क्या आपने ध्यान दिया कि उपर्युक्त सीधी विधि की तुलना में सर्वसमिका विधि के चरणों की संख्या कम है? आप इस विधि की सरलता तब अधिक महसूस करेंगे जब कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई की तुलना में अधिक जटिल द्विपद व्यंजकों का वर्ग करने का प्रयत्न करेंगे।
दो, कोष्ठक में 103 का वर्ग बराबर है कोष्ठक में 100 जमा तीन का वर्ग बराबर है 100 वर्ग जमा दो गुणा सौ गुणा तीन जमा तीन वर्ग बराबर है दस हजार जमा छह सौ जमा नौ बराबर है दस हजार छह सौ नौ। हम 103 को 103 से सीधे भी गुणा करके वांछित उत्तर प्राप्त कर सकते हैं। क्या आपने ध्यान दिया कि 103 का सीधी विधि से वर्ग करने की तुलना में सर्वसमिका एक ने हमें सरल विधि प्रदान की है? 1013 का वर्ग करने का प्रयत्न कीजिए। आप इस स्थिति में सीधे गुणन विधि की तुलना में सर्वसमिकाओं के उपयोग की विधि को अधिक सरल पाएँगे। उदाहरण 12 सर्वसमिका दो के उपयोग से एक कोष्ठक में चार पी घटा तीन क्यू का वर्ग, दो कोष्ठक में चार दशमलव नौ का वर्ग ज्ञात कीजिए। हल एक कोष्ठक में चार पी घटा तीन क्यू का वर्ग बराबर है कोष्ठक में चार पी का वर्ग घटा दो कोष्ठक में चार पी कोष्ठक में तीन क्यू जमा कोष्ठक में तीन क्यू का वर्ग सर्वसमिका दो के उपयोग से बराबर है सोलह पी वर्ग घटा चौबीस पी क्यू जमा नौ क्यू वर्ग। क्या आप सहमत हैं कि कोष्ठक में चार पी घटा तीन क्यू का वर्ग करने के लिए सीधी विधि की तुलना में सर्वसमिकाओं की विधि ज्यादा उबाने वाली है? दो कोष्ठक में चार दशमलव नौ का वर्ग बराबर है कोष्ठक में पांच दशमलव शून्य घटा शून्य दशमलव एक का वर्ग बराबर है कोष्ठक में पांच दशमलव शून्य का वर्ग घटा दो कोष्ठक में पांच दशमलव शून्य कोष्ठक में शून्य दशमलव एक जमा शून्य दशमलव एक का वर्ग बराबर है पच्चीस दशमलव शून्य शून्य घटा एक दशमलव शून्य शून्य जमा शून्य दशमलव शून्य एक बराबर है चौबीस दशमलव शून्य एक। क्या चार दशमलव नौ का वर्ग करना सीधी गुणन विधि की तुलना में सर्वसमिका दो की सहायता से सरल नहीं है? उदाहरण तेरह। सर्वसमिका तीन का उपयोग करते हुए एक कोष्ठक में तीन बटा दो एम जमा दो बटा तीन एन कोष्ठक में तीन बटा दो एम घटा दो बटा तीन एन, दो नौ सौ तिरासी का वर्ग घटा सत्रह का वर्ग, तीन एक सौ चौरानवे गुणा दो सौ छह ज्ञात कीजिए। हल।
एक, कोष्ठक में तीन बटा दो एम जमा दो बटा तीन एन, कोष्ठक में तीन बटा दो एम घटा दो बटा तीन एन बराबर है कोष्ठक में तीन बटा दो एम का वर्ग घटा कोष्ठक में दो बटा तीन एन का वर्ग बराबर है नौ बटा चार एम वर्ग घटा चार बटा नौ एन वर्ग। दो, नौ सौ तिरासी वर्ग घटा सत्रह वर्ग बराबर है कोष्ठक में नौ सौ तिरासी जमा सत्रह, कोष्ठक में नौ सौ तिरासी घटा सत्रह। यहाँ a बराबर है नौ सौ तिरासी, b बराबर है सत्रह, a वर्ग घटा b वर्ग बराबर है कोष्ठक में a जमा b, कोष्ठक में a घटा b। इसलिए नौ सौ तिरासी वर्ग घटा सत्रह वर्ग बराबर है एक हजार गुणा नौ सौ छियासठ बराबर है नौ लाख छियासठ हजार। इसको सीधे करने का प्रयास कीजिए। आप महसूस करेंगे कि हमारी सर्वसमिका तीन के उपयोग की विधि कितनी आसान है। तीन, एक सौ चौरानवे गुणा दो सौ छह बराबर है कोष्ठक में दो सौ घटा छह गुणा कोष्ठक में दो सौ जमा छह बराबर है दो सौ वर्ग घटा छह वर्ग बराबर है चालीस हजार घटा छत्तीस बराबर है उनतालीस हजार नौ सौ चौसठ। पृष्ठ संख्या 160 उदाहरण चौदह। निम्नलिखित को ज्ञात करने के लिए कोष्ठक में x जमा a, कोष्ठक में x जमा b बराबर है x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b, x जमा ab सर्वसमिका का उपयोग कीजिए। एक, पाँच सौ एक गुणा पाँच सौ दो दो, पचानवे गुणा एक सौ तीन। हल एक, पाँच सौ एक गुणा पाँच सौ दो बराबर है कोष्ठक में पाँच सौ जमा एक गुणा कोष्ठक में पाँच सौ जमा दो बराबर है पाँच सौ वर्ग जमा कोष्ठक में एक जमा दो गुणा पाँच सौ जमा एक गुणा दो बराबर है दो लाख पचास हजार जमा पंद्रह सौ जमा दो बराबर है दो लाख इक्यावन हजार पाँच सौ दो। दो, पचानवे गुणा एक सौ तीन बराबर है कोष्ठक में सौ घटा पाँच गुणा कोष्ठक में सौ जमा तीन बराबर है सौ वर्ग जमा कोष्ठक में घटा पाँच जमा तीन, सौ जमा कोष्ठक में घटा पाँच गुणा तीन बराबर है दस हजार घटा दो सौ घटा पंद्रह बराबर है नौ हजार सात सौ पचासी।
प्रश्नावली नौ दशमलव पाँच। एक, निम्नलिखित गुणनफलों में से प्रत्येक को प्राप्त करने के लिए उचित सर्वसमिका का प्रयोग कीजिए। एक, कोष्ठक में x जमा तीन, कोष्ठक में x जमा तीन। दो, कोष्ठक में दो वाई जमा पाँच, कोष्ठक में दो वाई जमा पाँच। तीन, कोष्ठक में दो ए घटा सात, कोष्ठक में दो ए घटा सात। चार, कोष्ठक में तीन ए घटा एक बटा दो, कोष्ठक में तीन ए घटा एक बटा दो। पाँच, कोष्ठक में एक दशमलव एक एम घटा शून्य दशमलव चार, कोष्ठक में एक दशमलव एक एम जमा शून्य दशमलव चार। छः, कोष्ठक में ए वर्ग जमा बी वर्ग, कोष्ठक में घटा ए वर्ग जमा बी वर्ग। सात, कोष्ठक में छह एक्स घटा सात, कोष्ठक में छह एक्स जमा सात। आठ, कोष्ठक में घटा ए जमा सी, कोष्ठक में घटा ए जमा सी। नौ, कोष्ठक में x बटा दो जमा तीन वाई बटा चार, कोष्ठक में x बटा दो जमा तीन वाई बटा चार। दस, कोष्ठक में सात ए घटा नौ बी, कोष्ठक में सात ए घटा नौ बी। दो, निम्नलिखित गुणनफलों को ज्ञात करने के लिए सर्वसमिका कोष्ठक में x जमा ए, कोष्ठक में x जमा बी बराबर है x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b x जमा ए बी का उपयोग कीजिए। एक, कोष्ठक में x जमा तीन, कोष्ठक में x जमा सात। दो, कोष्ठक में चार एक्स जमा पाँच, कोष्ठक में चार एक्स जमा एक। तीन, कोष्ठक में चार एक्स घटा पाँच, कोष्ठक में चार एक्स घटा एक। चार, कोष्ठक में चार एक्स जमा पाँच, कोष्ठक में चार एक्स घटा एक। पाँच, कोष्ठक में दो एक्स जमा पाँच वाई, कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन वाई। छः, कोष्ठक में दो ए वर्ग जमा नौ, कोष्ठक में दो ए वर्ग जमा पाँच। सात, कोष्ठक में एक्स वाई जेड घटा चार, कोष्ठक में एक्स वाई जेड घटा दो। तीन, सर्वसमिका का उपयोग करते हुए निम्नलिखित वर्गों को ज्ञात कीजिए। एक, कोष्ठक में बी घटा सात का वर्ग। दो, कोष्ठक में एक्स वाई जमा तीन जेड का वर्ग। तीन, कोष्ठक में छह एक्स वर्ग घटा पाँच वाई का वर्ग। चार, कोष्ठक में दो बटा तीन एम जमा तीन बटा दो एन का वर्ग।
पाँच, कोष्ठक में शून्य दशमलव चार पी घटा शून्य दशमलव पाँच क्यू का वर्ग। छः, कोष्ठक में दो एक्स वाई जमा पाँच वाई का वर्ग। चार, सरल कीजिए। एक, कोष्ठक में ए वर्ग घटा बी वर्ग का वर्ग। दो, कोष्ठक में दो एक्स जमा पाँच का वर्ग घटा कोष्ठक में दो एक्स घटा पाँच का वर्ग। तीन, कोष्ठक में सात एम घटा आठ एन का वर्ग जमा कोष्ठक में सात एम जमा आठ एन का वर्ग। चार, कोष्ठक में चार एम जमा पाँच एन का वर्ग जमा कोष्ठक में पाँच एम जमा चार एन का वर्ग। पाँच, कोष्ठक में दो दशमलव पाँच पी घटा एक दशमलव पाँच क्यू का वर्ग घटा कोष्ठक में एक दशमलव पाँच पी घटा दो दशमलव पाँच क्यू का वर्ग। छः, कोष्ठक में ए बी जमा बी सी का वर्ग घटा दो ए बी वर्ग सी। सात, कोष्ठक में एम वर्ग घटा एन वर्ग एम का वर्ग जमा दो एम की घात तीन एन वर्ग। पृष्ठ संख्या एक सौ इकसठ। दर्शाइए कि एक कोष्ठक में तीन एक्स जमा सात का वर्ग घटा चौरासी एक्स बराबर है कोष्ठक में तीन एक्स घटा सात का वर्ग। दो कोष्ठक में नौ पी घटा पाँच क्यू का वर्ग जमा एक सौ अस्सी पी क्यू बराबर है कोष्ठक में नौ पी जमा पाँच क्यू का वर्ग। तीन कोष्ठक में चार बटा तीन एम तीन बटा चार एन का वर्ग जमा दो एम एन बराबर है सोलह बटा नौ एम वर्ग जमा नौ बटा सोलह एन वर्ग। चार कोष्ठक में चार पी क्यू जमा तीन क्यू का वर्ग घटा कोष्ठक में चार पी क्यू घटा तीन क्यू का वर्ग बराबर है अड़तालीस पी क्यू वर्ग। पाँच कोष्ठक में ए घटा बी, कोष्ठक में ए जमा बी जमा कोष्ठक में बी घटा सी, कोष्ठक में बी जमा सी जमा कोष्ठक में सी घटा ए, कोष्ठक में सी जमा ए बराबर है शून्य। छः सर्वसमिकाओं के उपयोग से निम्नलिखित मान ज्ञात कीजिए। एक, इकहत्तर वर्ग, दो, निन्यानवे वर्ग, तीन, एक सौ दो वर्ग, चार, नौ सौ अट्ठानवे वर्ग, पाँच पाँच दशमलव दो वर्ग, छः, दो सौ सत्तानवे गुणा तीन सौ तीन, सात, अठहत्तर गुणा बयासी, आठ आठ दशमलव नौ का वर्ग, नौ, दस दशमलव पाँच गुणा नौ दशमलव पाँच। सात, ए वर्ग घटा बी वर्ग बराबर है कोष्ठक में ए जमा बी, कोष्ठक में ए घटा बी का उपयोग करते हुए निम्नलिखित मान ज्ञात कीजिए। एक, इक्यावन वर्ग घटा उनचास वर्ग, दो, कोष्ठक में एक दशमलव शून्य दो वर्ग घटा कोष्ठक में शून्य दशमलव नौ आठ वर्ग, तीन, एक सौ तिरपन वर्ग घटा एक सौ सैंतालीस वर्ग, चार, बारह दशमलव एक वर्ग घटा सात दशमलव नौ वर्ग, आठ, कोष्ठक में x जमा ए, कोष्ठक में x जमा बी बराबर है x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b, x जमा ए बी का उपयोग करते हुए निम्नलिखित मान ज्ञात कीजिए। एक एक सौ तीन गुणा एक सौ चार, दो, पाँच दशमलव एक गुणा पाँच दशमलव दो, तीन, एक सौ तीन गुणा अट्ठानवे, चार, नौ दशमलव सात गुणा नौ दशमलव आठ। हमने क्या चर्चा की? एक, चरों एवं अचरों की सहायता से व्यंजक बनते हैं। दो, व्यंजक बनाने के लिए पदों को जोड़ा जाता है। स्वयं पदों का निर्माण गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में होता है। तीन, व्यंजक जिनमें एक, दो तथा तीन पद होते हैं, क्रमशः एक पदी, द्विपदी और त्रिपदी कहलाते हैं। सामान्यतः एक अथवा अधिक पदों वाला व्यंजक जिसमें पदों के गुणांक शून्यतर पूर्णांक हैं और चरों की घात ऋणेतर है, बहुपद कहलाता है। चार, समान चरों से समान पद बनते हैं और इन चरों की घात भी समान होती है। समान पदों के गुणांक समान होने आवश्यक नहीं है। पाँच, बहुपदों को जोड़ने अथवा घटाने के लिए सबसे पहले समान पदों को ढूंढिए और उन्हें जोड़ अथवा घटा दीजिए, उसके पश्चात असमान पदों को उपयोग में लीजिए। छह, बहुत सी परिस्थितियों में हमें बीजीय व्यंजकों को गुणा करने की आवश्यकता होती है। उदाहरणार्थ, आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए जिसकी भुजाएँ बीजीय व्यंजकों के रूप में दी हुई हैं।
सात, एक पदी को एक पदी से गुणा करने पर हमेशा एक पदी प्राप्त होता है। आठ, बहुपदी को एक पदी से गुणा करने के लिए बहुपद का प्रत्येक पद एक पदी से गुणा किया जाता है। नौ, बहुपद का द्विपद अथवा त्रिपद से गुणन करने के लिए हम एक पद को एक एक पद से गुणा करते हैं, अर्थात बहुपद का प्रत्येक पद द्विपद अथवा त्रिपद के प्रत्येक पद से गुणा किया जाता है। ध्यान दीजिए, इस प्रकार के गुणन में हमें गुणनफल में समान पद प्राप्त हो सकते हैं और उन्हें मिलाना पड़ सकता है। पृष्ठ संख्या एक सौ बासठ, दस। सर्वसमिका एक ऐसी समिका है जो चर के सभी मानों के लिए सत्य होती है, जबकि समीकरण चरों के कुछ निश्चित मानों के लिए सत्य होता है। समीकरण सर्वसमिका नहीं है। ग्यारह। निम्नलिखित मानक सर्वसमिकाएँ हैं। कोष्ठक में a जमा b का वर्ग बराबर है a वर्ग जमा दो ए बी जमा बी वर्ग, यह पहली है। कोष्ठक में a घटा b का वर्ग बराबर है a वर्ग घटा दो ए बी जमा बी वर्ग, यह दूसरी है। कोष्ठक में a जमा b कोष्ठक में a घटा b बराबर है a वर्ग घटा b वर्ग, यह तीसरी है। बारह, कोष्ठक में x जमा a कोष्ठक में x जमा b बराबर है x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b x जमा ए बी, यह चौथी और एक अन्य उपयोगी सर्वसमिका है। तेरह, उपयुक्त चार सर्वसमिकाएँ बीजीय व्यंजकों का गुणनफल ज्ञात करने में एवं वर्ग करने में सहायक हैं। ये सर्वसमिकाएँ हमें संख्याओं का गुणनफल ज्ञात करने के लिए सरल वैकल्पिक विधियाँ प्रदान करती हैं। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.